अपने मन पसंदीदा drama से जुड़े रहने के लिए अभी जाएं और mun tv को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। mun tv, सब कुछ मन चाहा।
कैसी ये कसौटी है, जिंदगी ये झूठी है, मुझसे क्यों रूठी है। ऐ खुदा लगे मजबूरी है, जीना भी जरूरी है, दर्द से पूरी है। ऐ खुदा।
सुनो सुनो सुनो, I am at your door.
क्या तुम तुम मेरे घर के बाहर हो?
मुझे लगा कि तुम मुझे याद कर रही होगी, इसलिए बगैर पूछे चला आया।
मैं बैठने नहीं आई सारा, बल्कि तुम्हारी नशिस्त से तुम्हें उठाने आई हूँ।
फौजिया साहब, मैं तो कोई इलेक्शन नहीं लड़ रही, ना ही मेरे पास कोई नशिस्त है।
दिखाओ जरा कि तुम्हारा भाई हॉस्पिटल में है।
तुमने सिर्फ मुझे नंबर ही दिया है ना, कोई दस करोड़ का फ्लैट नहीं दे दिया।
तो तुम स्टार बनना चाहते हो?
स्टार बनने से अब मुझे कहीं ज़्यादा दिलचस्पी पैसा कमाने में है। छिन गई है।
क्या छिन गई है? कैसे?
हम्म ये एंटी करप्शन डिपार्टमेंट मेरा दुश्मन कब से बन गया?
आपके दुश्मनों की कोई कमी थोड़ी।
आदमी के दोस्त मजबूत हो तो उसके दुश्मनों की तादाद नहीं बढ़ती। लगता है कि कुछ दोस्त नाराज हैं हमसे।
औरों को भी तो नाराज नहीं कर सकते ना।
छोड़ो इन बातों को, ये बताओ कि ये गुल खिलाया किसने?
फोन पर नहीं बताऊंगा, लेकिन रेट जरूर पड़ेगी। तुम्हारे कुछ मुकर्रबीन ने इदारे की दुखती रग पर पैर रख दी है।
और अगर मैं डिपार्टमेंट के लोगों से सुलह करना चाहूं तो?
एक आध दिन रेट रुकवा सकता हूँ, बस, और कुछ नहीं। घर में अगर कूड़ा करकट है तो आज ही साफ करवा दें। कल परसों अगर मेहमान आए तो घर साफ सुथरा देखकर तुम्हारी तारीफ कर सकें।
मेरा घर साफ सुथरा है, बेशक परसों मेहमान आ जाए। हाँ,
गुड बाय।
कल ना आए बस।
साले मुझे गिनती भुला दी। ओ नूर बहादुर, हेलो मिस्टर लाल बहादुर शाह, कैसे हैं आप?
<laughs> <laughs> ओ, वो तो हम मुकर्रब को कहते हैं, मैं तो बहुत शरीफ सा इंसान हूँ।
बड़े दिनों में याद किया?
हाँ, वो एक बात कहनी थी, ये जो तुम्हारे इलाके में एक औरत है ना, फूलन देवी टाइप, सोना रानी।
हाँ, मैंने सुना है उसके बारे में। आप क्यों पूछ रहे?
भाई लगता यह है कि जुमे के दिन मस्जिद के सामने खड़े होकर अपने कार्ड बांटती है। मेरे सेक्रेटरी को भी उसका नंबर मिल गया,
आपका सेक्रेटरी नमाज पढ़ता है
उसका तो पता नहीं, मगर मैं पांच वक्त का नमाजी।
तो आपने अपने सेक्रेटरी से नंबर लेके सोना रानी से बात की। मुझे भी बड़ा शौक है इससे बात करने का, इससे मिलने का।
भाई मैं शरीफ आदमी हूँ, क्यों बात करूंगा उस गैंगस्टर से।
अच्छा, दफा करें सोना रानी को, ये बताएं मुझे क्यों याद किया?
हाँ, आप अपने शहर में मेरे पार्टी के दफ्तर से राब्ता करें, यूथ विंग के इंचार्ज से मिले, वो कोई कंपेन वगैरह चलाना चाहता है, हेल्प करें उसे प्लीज़।
ओके सर, ठीक है। आप मुझे नंबर देंगे?
नंबर तो नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं पार्टी के चीफ को आपका नंबर भेज रहा हूँ, वो खुद ही राब्ता कर लेगा आपसे। वो
ठीक है। आम, और कुछ?
आ, ऐसा करना कि सारे लेन देन की बात उससे तय कर लेना। जी
ठीक है, ये नंबर फौरन चेंज करना पड़ेगा।
शामिर आज फिर लेट आया है?
नहीं मैडम, आज तो वो आपसे भी पहले के आए हुए हैं।
तो कहाँ है वो?
वो मेकअप करके बाहर बैठे हैं।
ठीक है, बस हो गया है। शामिर को बुलाओ, उसे बोलो मैं बुला रही हूँ।
जी जी मैडम।
देखा, आज मुझसे मिला तक नहीं।
जी ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः दिन लगने चाहिए। जी ठीक है, ठीक है जी, मैं मैं डैड से बात कर लेता हूँ, आपको बता दूंगा मैं। ठीक है, अच्छा मैं आपसे बाद में बात करता हूँ।
अब सर, अब कुछ ज़रूरी बात करनी थी आपसे।
एक तो मुझे समझ नहीं आती कि आपके पास इतनी ज़रूरी बातें आती कहाँ से हैं।
सर आपके फ़ायदे की बात है सर, सुनिए तो सही।
जी फरमाएं।
अब सर, आपने मुझे जब रात को मैसेज किया तो मैं समझी कि आप
आप समझिए कि मैं रात को आपसे लेट नाइट मैसेजेस पे बात करना शुरू हो जाऊंगा।
अब, नहीं सर, सर मैं समझी कि आप मुझसे पूछेंगे कि आपका नंबर मेरे पास कैसे आया।
ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
सर आपका नंबर मुझे आपके ड्राइवर रियाज ने दिया था।
What? रियाज ने? I can't believe it.
Ji sir, प्यार से बात करना तो दूर की बात, आप तो मुझसे नॉर्मल अंदाज में भी बात नहीं करते। लेकिन मैं आपकी फ़ैन हूँ सर, आपकी वेल विशर हूँ। I request you sir, आप अपने ड्राइवर को आज ही नौकरी से निकाल दीजिए।
आप ठीक कह रही। I am still shocked कि उसने मेरा नंबर लीक किया है।
एग्जैक्टली, और वो भी आपका पर्सनल नंबर। मैं इसलिए कह रही हूँ कि अगर वो आपका नंबर मुझे दे सकता है तो तो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन वो आपके किसी भी दुश्मन को लीक कर सकता है।
True, you are absolutely correct.
अब एक रिक्वेस्ट और थी सर।
जी बोलें।
अब सर आप प्लीज़ उसे मना कर दीजिएगा कि मुझे फ़ोन ना करे।
तो आपने भी उसे अपना नंबर दिया है?
अब सर आपका नंबर लेने के लिए कोई ना कोई तो वादा किया ही होगा ना मैंने, लेकिन अब वो मुझे धमका रहा है।
आई सी। आप फिक्र ना करें, आइंदा के बाद वो आपको ना कॉल करेगा और ना थ्रेट।
Thank you sir. अब सर जिस तरह आपके ड्राइवर को पहचानने में मैंने आपकी मदद की, इस तरह आप किसी अपने दुश्मन को भी पहचानने में मेरी मदद ले सकते हैं।
ठीक है।
आज के लिए इतना काफ़ी है शकीला, क्योंकि पहला पत्थर तो मैं फेंक ही चुकी हूँ।
Baby, try to understand the difference between controversy creator and controversy promoter. मैं तुम्हारे लिए सेबी के साथ कंट्रोवर्सी तो क्रिएट कर सकती हूँ, उसे प्रमोट नहीं कर सकती।
इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मुझे इनकार कर रही हो?
Not at all.
मैं एक पार्टी अरेंज करने लगी हूँ, अ ग्रैंड पार्टी, और उसमें तुमने सेवी के साथ बस कुछ पिक्चर्स लेनी है और मुझे भेज देना। फिर देखना मेरा कमाल।
फिर
फिर तुम एक प्रॉपर कंट्रोवर्सी प्रमोटर को हायर करके असाइनमेंट उसको दोगी।
मैं दो तीन बल्कि कई गॉसिप करने वालों को जानती हूँ।
कम ऑन, गॉसिप करने वालों से तो मार्केट भरी पड़ी है, but you need a proper controversy promoter.
वही तो, ये काम प्रॉपर हायरिंग बेसिस पे हो रहा है और मुझे इसका नहीं पता।
मैं जानती हूँ कुछ कंट्रोवर्सी प्रमोटर्स को और मैं तुम्हें उनसे मिलवा भी सकती हूँ, मगर
ये एक एडवांस मैं तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इस काम के लिए मेरे पास दो लाख से ज़्यादा का बजट नहीं है।
मेरे लिए तो ये काफ़ी होगी, मगर दो लाख का बजट सैफी बहादुर के साथ कंट्रोवर्सी क्रिएट करने के लिए काफ़ी है।
I'll manage Fifi. सेवी बहादुर पर खर्च करने का बजट सेवी बहादुर खुद ही देगा। खैर, I have to go now. Bye.
Riyaz, गाड़ी साइड पे लगाए।
सर आपने यहाँ गाड़ी क्यों रुकवाई?
मैंने सोचा जरा तन्हाई में तुमसे बात की जाए।
सर कोई खता हो गई है?
रियाज, बहुत मरते हो ना तुम लड़कियों पे।
नहीं सर, मैं तो शरीफ आदमी हूँ, मैं तो किसी लड़की की तरफ आंख उठा के भी नहीं देखता।
हाँ सही कह रहे हो तुम, बिल्कुल सही कह रहे हो। तुम तो बहुत शरीफ हो, मगर मेरे अंदाजे के मुताबिक तुम सिर्फ लड़कियों पे मरते नहीं हो, बल्कि पूरे के पूरे उड़ियां हो जाते हो। कोई भी थर्ड क्लास लड़की तुम्हें अपनी कीमत दे तो तुम मेरा नंबर दे दोगे उसे।
नहीं नहीं सर, मैं आपका नंबर बेचने की गलती कैसे कर सकता हूँ?
बकवास बंद करो।
आज तो सिर्फ एक लड़की के कहने पे तुमने मेरा नंबर दिया है, कल को तुम्हें कोई करोड़ रुपया देगा, तुम तो मुझे भी बेच दोगे।
तौबा करें सर, मैं आपका नंबर नहीं भेज सकता, उस लड़की को किसी और ने नंबर दिया होगा।
चलो अब तो तुमने कंफर्म कर दिया कि तुम ही ने उसे मेरा नंबर दिया है।
सर कसम खा के कह रहा हूँ कि मैंने नहीं दिया नंबर।
रियाज मियाँ, अब तो कंफर्म हो गया कि नंबर तुम ही ने दिया है, वरना तुम्हें किस तरह पता कि मैं किसी लड़की के बारे में बात कर रहा हूँ?
वो सर शुरू में आपने बोला था ना कि औरतों पे मरते हो।
तुमने उसे सिर्फ मेरा नंबर नहीं दिया, बल्कि अब तुम उसे फोन करके प्रेशराइज भी कर रहे हो। सच बोलो ताकि हम बात आगे कर सकें।
सर माफ़ कर दें प्लीज़।
आराम से, इत्मीनान से मेरी पूरी बात सुनो। मैं तुम्हें फायर नहीं कर रहा,
मेहरबानी सर, मेहरबानी आपकी।
मगर कल से तुम मेरी गाड़ी नहीं चलाओगे, क्योंकि मैं ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि मेरा कोई नंबर आउट करे। गलती तो तुमने की है, सजा तो मिलेगी। इस सजा के लिए तुम्हें जेल जाना होगा।
सर ना करें ऐसा, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, भूखे मर जाएंगे।
बीच में मत बोलो, पूरी बात सुनो। मैं तुम्हें इससे ज्यादा तनख्वाह दूंगा, बल्कि इनफैक्ट तुम्हारी तनख्वाह डबल कर दूंगा। बदले में तुम्हें सिर्फ जेल जाना होगा। और फिक्र ना करो, तुम्हारी तनख्वाह तुम्हारे घर पहुंचाना मेरी ड्यूटी है। मुकर्रब खान की वजह से हमें बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उसको सबक तो सिखाना ही पड़ेगा, और उसके लिए मैं अपने घर पे रेड करवाऊंगा।
सर कह दूंगा, लेकिन वो मुझे जेल में मारेंगे तो नहीं?
अरे भाई, ज्यादा नहीं पड़ेगी तुम्हें मार, फिक्र ना करो, बस उतनी ही पड़ेगी जितनी डैड या मैं तुम्हें मारते मेरा नंबर लीक करने पर। आखिर सोचो ना रियाज, गलती तो तुमने की है, सजा तो मिलेगी ही ना।
सर मुझे आप छुड़ा लेंगे ना?
मगर हाँ, सस्ते में छूट रहे हो, तनख्वाह भी मिल रही है, गाड़ी भी नहीं चलाना पड़ेगी तुम्हें तो। और हाँ हाँ, फिक्र ना करो, छुड़वा लूंगा मैं तुम्हें। जाओ गाड़ी में बैठो।
Right sir.
जी अस्सलाम वालेकुम डैड।
हाँ वो रेड रुकवा दिया मैंने।
डैड मैंने कुछ अरेंजमेंट की है, मगर मैं चाहता हूँ कि रेड आज रात को ही पड़े।
क्या? हाँ?
जी वो बाकी बातें मैं आपको घर आके खुद बताऊंगा। See you in a bit.
तेरा गम, तेरा दर्द, तेरी हसरत, तेरी मोहब्बत। अगर हो इजाज़त तो अपने नाम कर लूं।
इससे मैं प्रपोजल समझूं?
जब हम एक दूसरे को अपना चुके हैं तो प्रपोजल की क्या ज़रूरत है?
कि फ्लर्ट लड़कों की तरह सिर्फ डायलॉग्स मत बोले जाया करो शकील। मैं भी जॉब करती हूँ और तुम भी, और हाँ अगर ज़रूरत पड़ी तो हम शादी के बाद भी अपनी जॉब्स कंटिन्यू रखेंगे।
मगर सब वही फिलहाल।
बस करो शकील, मुझसे अब और तुम्हारे बगैर नहीं जिया जाएगा। परसों मेरी सालगिरह है, उसी सालगिरह के दिन तुम अपने घर वालों को लाओ और अपने बाबा से कहो कि मेरे पेरेंट्स से मेरा हाथ मांगे।
Oh hi, surprise,
Am I surprised? Sit.
thank you.
मैं जानती थी कि तुम जरूर आओगे, मगर एक रात जाया कर गई,
लेकिन अब मैं एक भी लम्हा ज़ाया नहीं करना चाहता, इसलिए मुझे मंजूर है।
मगर अब मुझे मंजूर नहीं। कल रात मान जाते तो कीमत पर बात टल जाती और रात भी ज़ाया ना होती।
ज़मीर सुलाने में एक रात से कहीं ज़्यादा वक्त लगता है। मैंने तो फिर भी बड़ी एफिशिएंसी दिखाई है।
मैं चाहती हूँ कि तुम अपना ज़मीर ना सुलाओ, बल्कि अपने जिंदा ज़मीर के साथ मुझे जिंदगी भर के लिए खरीद लो।
बड़ी मगम बात कही है आपने।
What?
It's tough to understand for me.
ओह, मैं समझाती हूँ। दरअसल हम अंग्रेज़ों को कुछ ज़्यादा ही कॉपी करने लग गए हैं, तो बेहतर होगा कि उर्दू ज़्यादा मुश्किल ना बोलो।
अगर हमारी कोई डील हो जाती है तो साथ साथ उर्दू भी सीख लीजिएगा मुझसे।
मुद्दे पर आए।
ये तो मैंने तुम्हें बता ही दिया है कि मैं स्टार में करूं, और बाकी अगर तुम्हें कुछ मेरे बारे में सुना हो तो।
हाँ, काफ़ी अफवाहें फैली हुई हैं आपके बारे में, ख़ास भी और नाज़ेबा भी।
बात सिर्फ इतनी सी है कि मैं अकेली हूँ और मैं अपना वैलेंटाइन ढूंढ रही हूँ जो मिल ही नहीं रहा। इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि लोग लॉयल नहीं होते हैं, वो मेरे साथ सिंसियर नहीं होते हैं, मेरे साथ समझौता तो कर लेते हैं पर मुझसे मोहब्बत नहीं करते हैं।
मुद्दे पर आने का कह के I guess आप खुद मुद्दे से दूर हो रही हैं।
Damn it, अपना ही काम सुनाने बैठ गए।
अगर हमारी कोई डील हो जाती है तो काफ़ी वक्त होगा, इत्मीनान से बैठ के आपके काम भी सुनूंगा।
ओके, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, वो भी सीक्रेट, पोशीदा शादी।
शादी।
इतने दिनों के लिए तो गई नहीं थे आप जितने आप कपड़े साथ लेकर गए। बहरहाल welcome back home.
कैसे हैं आप?
अब तक तो जैसा था था, अब आप आ गई हैं तो देखना ही है कि आप कैसा होता हूँ।
आप ही ने तो कहा था जाने को। वो क्या था जो रेडीमेड हुआ था?
वैसे ऐसे मौक़ों पर ना घर की औरतों का घर से चले जाना ही मुनासिब होता।
मुनासिब नामुनासिब हर तरह के हालात में आपके साथ थी। इस मर्तबा आपने मेके जाने को बोला तो मैं कुछ सोच के चली गई।
क्यों, क्या सोच कर चली गई आप?
लगता है इस दौरान आप सारा के पास बिल्कुल भी नहीं गए,
मैं आपसे कहा ना कि नहीं मिलता मैं आप उससे।
मगर मुझे लगता है कि उसने फ़ोन करके बुलाया होगा।
क्यों, क्यों लगा आपको ऐसा?
ये आप उसी को फ़ोन करके पता कर लें, मुझसे क्यों खरीद निकालते हैं? सारा को फ़ोन कीजिए।
फोन मैं करूंगा जरूर, लेकिन सारा को नहीं, सेवी को।
यार मैं देख रही हूँ तुम्हारा कुछ मूड अच्छा नहीं लग रहा, क्या बात है? अब तो पेपर्स भी खत्म हो गए हैं, चिल करो।
यार इस फोन का नया ब्रांड आया है।
हम्म
मैं बाबा से आज ही बोल रही थी कि मुझे ये दिला दें ताकि मैं यूनिवर्सिटी में सबसे पहले ये लेकर आऊँ।
हम्म शायद तुम्हारी ये भूल है, सभी ये मोबाइल ऑलरेडी ले चुका है। Sorry to hurt you but that's true.
अरे हाँ, हमारी फ्रेंड ने बहुत अच्छे मार्क्स लिए हैं।
मार्क्स? कौन से मार्क्स?
अभी तो बस सिर्फ एग्जाम्स ही हुए हैं।
हाँ भाई, सर जावेद की मेहरबानियाँ हैं, चाहे तो और टॉप भी करवा सकती हैं।
फॉर गॉड सेक रायला, तुम हमेशा मेरा स्कैंडल जावेद सर से क्यों बनाती हो, जबकि तुम जानती हो मेरे सीक्रेट अफेयर के बारे में।
हाँ हम जानती हैं कि सभी तुम्हारे इश्क में पागल हुआ जा रहा है, इसीलिए तो मैं तुम्हें ट्रीट देना चाहती हूँ। ऐसा करो, कैंटीन जाओ और अच्छी सी रिफ्रेशमेंट लेकर आओ। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती कि बाकी स्टूडेंट्स को पता चले कि सभी के पास वो फोन है।
मैं अभी भी नहीं समझी, I swear.
आप क्या कह रहे हैं? एंटी करप्शन कोर्ट ने रेड किया घर पर?
हाँ, और हैरत की बात यह है कि हमारे घर से दस हजार डॉलर और एक किलो सोना बरामद हुआ।
How is that possible? कहाँ से आया है?
मुझे लगता है कि ये मुकर्रब की चाल है, क्योंकि चंद दिन पहले मैंने उसके खिलाफ बयान दिया था।
आप ठीक कह रहे हैं डैड, मगर मुझे लगता है इसमें हमारे घर का कोई मुलाजिम शामिल है। उसकी मदद के बगैर ये पॉसिबल नहीं है।
हम्म
आप फिक्र ना करें डैड, हम पत्थर का जवाब ईंट से देंगे।
ये तो देखा जाएगा, मगर मेरी इज्जत तो दो कौड़ी की कर दी ना उसने रेट बढ़वा कर।
आप बस एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी करें, आगे क्या करना है मैं सोच के आपको बताता हूँ।
Look, he is going. अरे अरे मेरी बुक तो देती जाओ।
अगर आपका यही इरादा था तो आप मुझे पहले बता देती, पहले ही आपको बाहों में ले लेता।
Shut up.
क्या हुआ ये?
ये क्या हरकत है रायला?
गजल मुझे बुक नहीं दे रही थी, इसलिए मैं बुक छीन कर भागी थी।
ये पकड़ो अपनी चीजें और अपने पैसे। मैं अभी जाके उससे पूछती हूँ।
ओहो, हमें ये बता के जा रही है कि सभी से झगड़ेगी।
देखते हैं।
सेबी सर,
मैं आपको कॉल करता
सर आपका मोबाइल तो नहीं टूटा?
हूँ। नहीं, कुछ नहीं हुआ। क्यों?
सर मैं तो तंग आ गई हूँ उस लड़की की हसरत से। अभी उसने आपका मोबाइल तोड़ने की कोशिश की है।
मतलब?
मतलब सर अभी रायला ये बता रही थी कि इस फ़ोन का ये मॉडल वो सबसे पहले लेना चाहती थी, मगर आपने सबसे पहले ले लिया। वो ये नहीं चाहती थी कि आपके पास ये फ़ोन रहे। खैर जितनी भी शातिर बन जाए वो, मेरे होते हुए वो कभी कोई ऐसी हरकत नहीं कर सकेगी। वो ये जानती है कि मेरे होते हुए वो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती।
इसका मतलब वो मुझसे जानबूझ कर टकराई है।
Yes sir, of course.
Thank you so much for telling me. और हाँ, मेरे ड्राइवर के लिए भी बहुत शुक्रिया, उसे मैंने नौकरी से निकाल दिया है।
सर सर अगर आप खुश हुए हैं तो सर मुझे पाँच हज़ार रुपये की ज़रूरत थी, मैं अगले हफ्ते ही लौटा दूंगी, मुझे फ़ीस देनी है।
श्योर श्योर, ये रहे,
सर मैं अगले हफ्ते लौटा दूंगी।
आपको लौटाने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत शुक्रिया, इसे अपना इनाम समझिए।
Thank you sir, thank you so much.
खूब सुनाई है मैंने उसे कि मेरे होते हुए किसी और को बाहों में लिया कैसे उसने।
क्या कह रहा था?
कसमें खा रहा था कि वो खुद आके टकराई थी, मैंने उसे बाहों में नहीं लिया।
तो गिरने देता।
पता है, मगर उसे खुद तो कंट्रोल में रहना चाहिए था ना।
यार कर्टसी में संभाला होगा और क्या।
I know. ये देखो पांच हजार दिए कि कल अपनी मर्जी से जाके कोई भी गिफ्ट ले लेना।
हम ले लेंगे। तुम चल रही हो?
जल गई। दो साल से तो मैं जल रही हूँ तुम लोगों की बातों पर, और अब तुम लोगों की बारी है। देखना तो सही।
हेलो, वो तुम्हारे घर आई, तुमसे बदतमीजी की धमकी दी तुम्हें, और तुमने मुझे बताया ही नहीं, क्यों?
और मैं क्या करती शाह जी, आपको बताती, आप उनको दोबारा जाके बताते और वो फिर आ जाती और इतना जलील करती मुझे। शाह जी, खुल्द अब छोटी नहीं रही और खुल्द की बहुत लंबी जुबान है, बिल्कुल अपने बाप जैसी।
अच्छा, खुल्द को फौजिया से बदतमीजी करने से रोकना प्लीज।
शाह जी, मुझे बुरा भला कहने पे उसने अपने बाप को नहीं छोड़ा तो और किसी को क्या छोड़ेगी।
खुद मेरी बच्ची सही, मगर
देखिए शाह जी, पहले मुझे आपके साथ देखकर अब फिर हसाम के घर आने पे खुल्द का मूड बहुत ख़राब रहा है। बड़ी मुश्किल से उसका मूड ठीक किया मैंने। अब प्लीज़ इस बात को आगे ना बढ़ने दें।
मैंने आपसे कितनी बार बोला है कि इनको दिन में बुलाया करें।
खुल्द, वो मेरे शौहर हैं, उनका हक है मुझ पे, वो जब मर्जी आए और जब मर्जी जाए।
शौहर? तो ये शौहर आपसे दिन को मिलने क्यों नहीं आते? जहां अपनी बीवी को लेके जाना होता है जरूरी, वहां आपको लेकर क्यों नहीं जाते?
तस्वीरें वो फौजिया बेगम के साथ खिंचवाते हैं, आपके साथ तो सिर्फ वो बातें करने आते हैं, वो भी रात के अंधेरे में।
खुल्द, ये निकाह मैंने सिर्फ तुम्हारी वजह से खुफिया रखा है ताकि तुम्हें सौतेले बाप का कॉम्प्लेक्स ना हो।
ये निकाह आपने मेरी वजह से खुफिया नहीं रखा, बल्कि नूर बहादुर की वजह से रखा है। आप तो उनके लिए बस एक।
खुल्द, चुप हो जाओ, इससे पहले कि तुम्हारे मुंह से कुछ ऐसा निकले जो माँ और बेटी में दरार पैदा कर दे।
दरार।
अगर मामा को इज्जत संभालनी नहीं आती तो आपको कौन सा इज्जत करने आती है पापा?
कितनी नफरत से मुझे पापा पापा पुकार रही हो।
शुक्र करें मैं आपको पापा पुकार रही हूँ, हसाम चौधरी कहकर नहीं पुकार रही।